नमस्कार, Tpv News में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ रूपल शर्मा। आइए रुक करते हैं खबरों की ओर।
चोमू शहर उधार की लाइट से जगमगा रहा है। दरअसल Jaipur डिस्कॉम बकाया वसूली को तरस रहे हैं, जहां पर करीब 11 करोड़ रुपए सरकारी दफ्तरों का बिजली बिल बकाया चल रहा है। अब रिकवरी करने के लिए विद्युत विभाग के भी पसीने छूट रहे हैं। सबसे बड़ी वसूली तो नगर पालिका की है, जहां नगर पालिका के 6 करोड़ 70 लाख रुपए बकाया चल रहे हैं। जलदाय विभाग खंड ए में 48 लाख इकहत्तर हजार रुपए और खंड दो में 16 लाख इकहत्तर हजार रुपए बकाया है। चोमू उपखंड इलाके के अधिकतर सरकारी दफ्तरों के बिल बकाया चल रहे हैं। सोजत सिटी के बस स्टैंड स्थित एक कॉम्प्लेक्स में तीन दिनों पूर्व एक मोबाइल की दुकान में चोरी की वारदात हुई। पुलिस ने चोरी की वारदात का पर्दाफाश करते हुए दो नाबालिगों को संरक्षण में लेकर उनके द्वारा चोरी किए गए करीब छह लाख रुपए की कीमत के छियालीस मोबाइल बरामद किए हैं। पुलिस अधीक्षक राजन दुष्यंत सिंह ने बताया कि 13 नवंबर की रात को शहर के बस स्टैंड के पास स्थित एक कॉम्प्लेक्स में मोबाइल की दुकान से अज्ञात चोर दुकान के ताले तोड़कर उसमें रखे छियालीस मोबाइल चोरी कर ले गए, जिसकी सूचना पाकर पुलिस मौके पर पहुंची और सीसीटीवी फुटेज खंगाले, जिसमें एक आरोपी का हुलिया कैद हो गया। जिसके बाद पुलिस ने अज्ञात चोरों की तलाश करने के लिए सीआई जसवंत सिंह राजपुरोहित के नेतृत्व में एक विशेष टीम का गठन कर सीसीटीवी फुटेज में दिख रहे किशोर की तलाश शुरू की और मुखबिर की सूचना और साइबर तकनीक की मदद से पुलिस ने कोटा से दो बाल औपचारियों को संरक्षण में लेकर पूछताछ कर चोरी किए गए छियालीस मोबाइल बरामद किए हैं। बूंदी के केशोराय पाटन में चर्मण्यवती चंबल नदी के तट पर कार्तिक पूर्णिमा महोत्सव पर महास्नान का आयोजन किया जाएगा। नगरपालिका और पुलिस प्रशासन ने आयोजन की तैयारियों को अंतिम रूप दे दिया है। महास्नान शुक्रवार सुबह शुरू होगा, जो दिन भर चलता रहेगा। पूर्णिमा महोत्सव पर लगातार यह दूसरा मौका है जब कार्तिक महोत्सव पर चर्मण्यवती तट पर मेले का आयोजन नहीं होगा। नगरपालिका चेयरमैन कन्हैया लाल कराड़ व नगरपालिका अधिशासी अधिकारी सुरेश कुमार रैगर ने बताया कि सरकार के नियमों की पालना करते हुए पंद्रह दिवसीय मेले का आयोजन नहीं किया जा रहा है। सिद्धपीठ सालासर बालाजी मंदिर से गोठ मांगलौद दधीची माता मंदिर तक दस दिवसीय पैदल यात्रा धूमधाम से संपन्न हुई। गोठ मांगलौद दधीची माता मंदिर से वापसी पर पैदल यात्रियों का सिद्धपीठ सालासर बालाजी प्रवेश द्वार पर लक्ष्मी नारायण पुजारी के सानिध्य में भव्य स्वागत किया गया। पैदल यात्रियों का जगह जगह पुष्प वर्षा करके अभिनंदन किया गया। इस अवसर पर पूरा सालासर क्षेत्र बालाजी महाराज के जयकारों से गूंज उठा। अजमेर के विश्व प्रसिद्ध महान सूफी संत हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह में अभिनेता राजीव पॉल ने जियारत की। उन्हें दरगाह के खादिम सैयद अलाउद्दीन चिश्ती ने जियारत कराई और दस्तारबंदी करने के बाद दरगाह का तबर्रुक दिया। जियारत के बाद राजीव पॉल ने जन्नती दरवाजे पर मन्नत का धागा बांधा। राजीव पॉल ने बताया कि वे अजमेर से हैं। उन्होंने टेलीविजन चैनलों पर धारावाहिकों में अलग अलग भूमिका निभाई है।
बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। देखते रहिए द पीपल वॉइस।